अगर आप आमाजॉन पर फूट प्रोड़क्स को सील करना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर से देखें इस वीडियो में हम समझेंगे FSCI लाइसेंस कितने तरीके के होते हैं और आमाजॉन पर फूट केटेगरी का अपुरूवल कैसे ले सकते हैं Food Safety and Standard Act के तहट 2006 में FSCI की रचना हुई FSCI में तीन तरह के लाइसेंस होते हैं Basic Registration, State License, Central License Basic Registration इसे State Government ड्वारा इशू किया जाता है Small Manufacturer, Storage Unit, Transporter, Marketer और Distributors के लिए इसमें Company जिनका Annual Turnover 12,00,00 होता है और License की Validity Maximum 5 साल से लेके Minimum 1 साल तक की रहती है State License में पहले दो Guidelines सेम रहेंगे उसके बाद Third में Company का Operation सिर्फ एक ही State में होना चाहिए और इसमें Company का Annual Turnover 2,00,00,00 होना चाहिए Central License, Food Import, Export Businesses, Large Manufacturers, Central Agency Operators, Airports बगेरे के लिए इसू किया जाता है Central Government के दौर Food Companies को Central License के जरूरत है जब उनका Operation एक से ज्यादा City या State में होता है और ये License 20 करोड के Annual Turnover Companies के लिए होता है Amazon पर Food Products सेल करने के लिए Sellers के पास State License होना चाहिए अब हम Amazon पर Request Approval के Process को समझेंगे आपके Amazon Sellers Central के Home Page पर Right Side पर Search Bar का Option में लेगा यहाँ पर आपको Grocery और गौर में Food सर्च करना है उपर होने वाले एक Pop-Up Window पर Grocery और गौर में Food पर क्लिक करना है Second paragraph में आपको यहाँ पर Request Approval का Option मिलेगा उस पर क्लिक कर दे यहाँ पर आप Manufacturer है या Reseller से सेलेक करना है एक Reseller के लिए आपको पहले एक Purchase Invoice सब्मिट करना है Invoice के अंदर आपको इन 6 Conditions को द्यानवे रखते हुए शेयर करना है First, Purchase Invoice आप जिस दिन अपलाय कर रहे हैं उस दिन से 180 दिन के अंदर का होना चाहिए आसानी के लिए यहाँ पर आपको डेट दी गई है इस डेट से पहले का Invoice अटेज करना है Second, Purchase Invoice में आपकी कमपनी का नाम, एड्रेस और GST नमबर आपके Amazon Account की Information के साथ मैच होना चाहिए Third, इसके अंदर आप जिस Manufacturer या Distributor से प्रोड़क्ट खरीद रहे हैं उनकी कमपनी का नाम, एड्रेस, GST नमबर और उनकी Contact Details होनी चाहिए Fourth, प्रोड़क्ट की Quantities दस या उससे अधिक होनी चाहिए Fifth, अगर आप चाहें तो इसमें प्रोड़क्ट की Pricing को Hide कर सकते हैं बस ये दियान रखें कि आप Price के अलावा और को Information Hide ना करें Sixth और आखरी, आपका Invoice Verify करने के लिए Amazon आपके Vendor को Contact भी कर सकता है अगर आप Invoice के बारे में कुछ और Information बताना चाहते हैं तो यहां Comments में लिख सकते हैं अब आगे, आपको Fasize Certificate के साथ Product और Packaging के Images अप्लोड करने हैं जिस पर Compulsory Manufacturer का नाम और Address Visible हो Product की हर एक एंगल के Photos लेने हैं जैसे चार साइट, टॉप और वाटम Product के Photographs मोबाइल से खीचे होने चाहिए, डिजिटल नहीं और इसमें Product और Packaging पर लिखी हुई सारी Information को आसानी से पढ़ सके आप जो Fasize Certificate अप्लोड करेंगे, वो Full 4 Pager होना चाहिए जिसमें First Page पर आपका License Number होगा Second Page पर Product Ennexture होगा, जिसमें आप जो Product Sale करना चाहते हैं, वो Category शामिल होगी Third Page में Validation & Renewal Ennexture होगा, जहां आपके Certificate की Expiry Date होगी Fourth और आखरी Page पर Company या Proprietor की Details में लेगी के बाद ये Seller Declaration Document को Fill करेंगे, इसमें आप Declare कर रहे हैं कि आपकी Product की Manufacturing FSSA Act 2006 के Guidelines के हिसाब से की गई है, यहां पर आपको अपनी Company का नाम डालना है, जो आपके FSSA Certificate पर है अगर आपके Company का नाम लंबा है, तो इससे बिना Capital के लिखें, जिससे ये Box के अंदर सही से Fit हो जाएगा अगर आपके Company LLP, Private Limited या Limited है, तो सिर्फ Company का नाम लिखना है और अगर ये एक Proprietor Form है, तो Company के नाम के साथ Proprietor का Full Name लिखना है, जैसे GST या FSSA Certificate में है उसके बाद यहाँ पर आपका GST Address with Pin Code लिखना है, अब यहाँ पर आपके Amazon Seller Account का Display Name लिखना है आपके Account का Display Name आपके FSSA Certificate से मैच होना चाहिए अगर आपने Account Register नहीं किया, तो Display Name सेक्षन में Registration के दोरान ही आपका FSSA नाम सब्मिट कर दीजिए इसे आप Edit भी कर सकते हैं, Setting में Account Info पर क्लिक करें और Left Side में आपको Store Details में आपका नाम सब्मिट कर देना है इन Check Box को Select कर लिजिए, नीचे Right पर Same Day की Date डाल दीए, Place में आपके FSSA का City डाल दीए Left में Company का नाम और नीचे FSSA License Number यहाँ पर आपको Company के Director या Pro Operator का नाम लिखके उपर उनका Sign करना है अगर आपके पास Stamp है तो उसे Use कर सकते हैं इसे Complete Fill करने के बाद यहाँ से Download कर दे Sign and Stamp करने के बाद इसकी Scan Copy को यहाँ Attach कर दे अब आप जो Products Amazon पर Sale करना चाते हैं उसकी List शेर करनी है List शेर करनी के लिए आपको यहाँ पर यह Excel Sheet डाउनलोड करनी है डाउनलोड की गई Excel Sheet ओपन कर लीजिए अब समझेंगे इस Excel Sheet में क्या Information फिल करनी है सबसे पहले है Product Series Number तो आप जितनी Product List करना चाते हैं उन सभी को यहाँ पर Add कर दे उसके बाद Product Name जो भी नाम Product के उपर लिखा हुआ है उसे यहाँ पर लिखे Next कॉलम में Product का Brand Name या Manufacturer Name लिखे Shelf Life में हर Product की Validity को यहाँ Dropdown में से Select करना है अगर आप Products को अपने पास रख के सेल करना चाते हैं तो Product की Validity कम से कम 3 महिना होनी चाहिए और अगर इसे Amazon के Warehouse से सेल करना चाते हैं तो Validity कम से कम 5 महिने होनी चाहिए अब कॉलम E में क्या आपके Product को Normal Temperature यानि Room Temperature में रखा जा सकता है इसे Example के तौर पर समझे तो Dry Fruits को Special Temperature यानि Freeze में रखने की ज़रूरत नहीं है पर अगर आप Chocolate सेल करते हैं तो उसे Freeze में या Low Temperature में रखने की ज़रूरत है ताकि वो पिग लेने यहाँ आपको Product के मताबिक Yes या No सेलेक करना है इस कॉलम में आपको बताना है क्या आपकी Product Organic है या नहीं अगर आप Organic में Yes सेलेक करते हैं तो आपको NPOP या PGS India का Certificate देना होगा NPOP का Full Form है National Program for Organic Production और PGS का Full Form है Participatory Guarantee System for India अगर आपके पास इनमें से एक Certificate नहीं है तो Organic में No सेलेक कीजी लास्ट कॉलम में अगर आपके Product Import की हुई है तो उसमें Yes सेलेक करें Imported Products के लिए Amazon थोड़ी लंबी जांच कर सकती है और आपसे E-Way Bill जैसे Additional Document मांग सकती है Imported Product Approval के आसानी के लिए आपको Product और Packaging के Photographs यहाँ पे अपलोड करने हैं जिस पर लिखी हुई सारी Information को आसानी से पढ़ सके अब यहाँ पर Attachment File Types में Excel नहीं है तो आपको इस Excel को PDF में Save करना पड़ेगा इसके लिए आप Excel में जाकर Save As पर क्लिक करें फिर अपना चुनेंदा फोल्डर या Desktop सेलेक कर दें बात में Save As टाइप में PDF सेलेक करके फाइल को Save कर दीजिए अब इसे आप आसानी से यहाँ अटेज कर सकते हैं अगर आपने Organic में Yes और Imported में Yes सेलेक किया है तो आपको इस फाइल के साथ साथ NPUP ये PGA सर्टिफिकेट को अटेज करना है और प्रोड़क के Images को इन केटेगरी प्रोड़क्स के अलावा कि Food Products के लिए प्रोसेस यहाँ पर Complete हो जाती है अब इन्हें से कोई प्रोड़क सेल करने के लिए आगे समझते है Dry Fruits के लिए सेलर को Compulsory Lab Test Certificate चाहिए होगा ये Lab FSCI द्वारा Notified और NABL द्वारा Accredit होनी चाहिए परना आपका Certificate मानने नहीं होगा इन Labs की लिस्ट के लिए यहाँ दी गए लिंक पर क्लिक करना है ये Redirect करेगा FSCI की वेबसाइट पर जहाँ पर आपको Primary Food Laboratories में पूरे लिस्ट मिल जाएगी इस पर क्लिक करके Open करें और Scroll करके नीचे हैं यहाँ पर आपको दोस्तों से अधिक Labs मिलेगी जिसमें आपके शहर स्थाफित Labs से Certificate ले सकते हैं एक चीज़ का यहाँ पर खास ध्यान रखें आपकी Select की गई हुई Laboratories का NABL Validity Expire नहीं होना चाहिए उसके लिए आप यहाँ पर Select की गई Lab का Validity चेक कर सकते हैं आखिर में आपको Lab में इन Parameters का टेस्ट करवाना है तो आप ध्यान से यह Parameters Laboratories के साथ शेर करें और आपके Dry Fruits अगर Lab टेस्ट में फेल होते हैं तो आपको Approval नहीं मिलेगा चौकलेट प्रोड़क्स के लिए Sellers को अपनी कंपनी के Letterhead पर एक Declaration देना होगा कि वो प्रोड़क्स को शिपिंग के दोरान Gelpax को यूज करेंगे ताकि Customer के पास पहुँचने तक चौकलेट प्रोड़क्स के लिए Sellers के पास Valid BIA Certificate होना चाहिए आखिर में आपको अपना Email एड्रेस और Mobile Number डालके Submit कर देना है और अगर आप एक Manufacturer है तो आपको Purchase Invest Submit करने के ज़रूद नहीं है Direct Fasay Certificate से ही स्टार्ट करना है आपके Fasay Certificate में Kind of Business में Manufacturer होना ज़रूरी है इसके साथ आप चो प्रोड़क्ट के images Atex करेंगे उसके उपर Manufacturer में आपकी Company का नाम होना चाहिए आगे की प्रोसेस जैसे हमने Reseller में इस वीडियो में देखी वैसे ही Complete करना है आप अपनी अप्लिकेशन का स्टेटस Case Log में चेक कर सकते हैं इसे Approal होने में 3-7 दिन तक कर समय लगता है और अगर Amazon को कोई Additional Information चाहिए होगी तो आपको यहां Notify करेगा अब Last Step Setting में Bottom में आपको Your Infor Policy मिलेगा उस पर क्लिक कर दीजिए उसके बाद About Seller पर क्लिक कीजिए यहां पर आपको अपना FSSAI नमबर लिखना है और अगर आप Reseller है तो आपके Manufacturer और आपका दोनों का FSSAI नमबर लिखना है यह आपके Approval Request Review का पार्ट है तो इसे जरूर से Complete करें मैंने वीडियो में दिखा ही यहां डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है आपके आसानी के लिए और यहां पर हमारा वीडियो कंप्लीट होता है Thanks for watching our वीडियो ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारी चनल को सब्सक्राइब करें